Hi everyone, welcome back to women circle. आज मैं बात करने वाली हूँ बच्चेदानी कमज़ोर होने के बारे में कि बच्चेदानी कमज़ोर क्यों हो जाती है, इसके क्या-क्या लक्षण होते हैं और इसके क्या कारण होते हैं जिस वजह से आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो जाती है और इसके क्या-क्या नुकसान आपको उठाने पड़ सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में कुछ घरेलू नुस्खे बताऊंगी जिसको करने से आपकी बच्चेदानी मजबूत हो जाएगी और कुछ आयुर्वेदिक दवाएं हैं जो बहुत ही अच्छी, बहुत ही कारगर हैं, उसके बारे में भी बताऊंगी कि अगर आप उसका सेवन करते हैं तो उससे भी आपके बच्चेदानी बहुत जल्दी से मजबूत हो जाएगी। तो चलिए सबसे पहले मैं बात करती हूँ बच्चेदानी कमज़ोर होने के कुछ जो लक्षण होते हैं उसके बारे में। और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल के ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चेदानी कमज़ोर होने के क्या-क्या लक्षण होते हैं। कुछ लक्षण आपके शरीर में आपको दिखाई देंगे जिससे आप खुद अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आपकी बच्चेदानी कमज़ोर है। उसमें सबसे पहला लक्षण ये है कि अगर आपको डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा होता है, वाइट डिस्चार्ज आपको बहुत ही ज़्यादा होता है, जैसे कि पीरियड के बाद आपका ओवुलेशन पीरियड होता है तो ओवुलेशन के टाइम में डिस्चार्ज होने लगता है और उसके बाद जब ओवुलेशन आपका हो जाता है फिर धीरे-धीरे डिस्चार्ज कम हो जाता है। लेकिन अगर आपको नॉर्मल वैसे भी पूरे मंथ आपको डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी बच्चेदानी कहीं ना कहीं कमज़ोर है। और बच्चेदानी कमज़ोर होने का दूसरा लक्षण ये है कि जब आप फिज़िकल रिलेशन में जाती हैं, जब आप रिलेशन बनाती हैं, उस टाइम में आपको बहुत ज़्यादा पेन होना, आप उस टाइम में बिल्कुल भी कंफर्टेबल ना फील करें, बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल आपको फील हो, तो ये भी एक सिम्टम्स है कि हो सकता है कि आपके बच्चेदानी कमज़ोर हो। कोई ज़रूरी नहीं है क्योंकि अगर आपको रिलेशन के टाइम में ये सारी प्रॉब्लम हो रही हैं तो उसके और भी कई सारे रीज़न हो सकते हैं, लेकिन उसमें से एक रीज़न ये भी है कि हो सकता है कि आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो। और जो अगला रीज़न है वो ये है कि आपको कब्ज़ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती हो, क्योंकि कब्ज़ की प्रॉब्लम अगर बहुत ज़्यादा रहती है, आप बहुत ज़्यादा देर तक अगर आप टॉयलेट में बैठती हैं भी आपका मोशन सही से पास नहीं होता है, आपको बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है, तो लंबे समय तक ऐसा करने से आपके बच्चेदानी पे असर पड़ता है और इसका जो सी मतलब इस वजह से आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो जाती है। तो एक वजह ये भी है। और बच्चेदानी कमज़ोर होने की वजह से आपका बार-बार मिसकैरेज हो सकता है, क्योंकि जब बच्चेदानी कमज़ोर होती है तो एक फर्टाइल हो के जब आपकी बच्चेदानी में आपके यूट्रस में आता है, यूट्राइन लाइनिंग से चिपकता है, तो वो सही तरीके से वहाँ पे उसका इम्प्लांटेशन नहीं हो पाता है, क्योंकि बच्चेदानी कमज़ोर है, आपकी जो यूट्राइन लाइनिंग है वो कमज़ोर है, तो उस वजह से सही तरीके से इम्प्लांटेशन नहीं हो पाता है और आपका मिसकैरेज हो जाता है। तो ये भी बच्चेदानी कमज़ोर होने का ही एक लक्षण है। आपकी प्रेगनेंसी रुक जाती है, आप टेस्ट कर लेती हैं, टेस्ट में भी आपकी जो प्रेगनेंसी है वो पॉजिटिव आती है, उसके बाद भी आपको ब्लीडिंग होने लगती है। तो अगर आप सही टाइम पे उस टाइम डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं, अच्छे से ट्रीटमेंट हो जाता है, तो कई बार आपकी प्रेगनेंसी को रोका जा सकता है। लेकिन कई बार ट्रीटमेंट के बाद भी आपकी ब्लीडिंग नहीं रुकेगी और मिसकैरेज हो जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा संकेत है कि आपकी बच्चेदानी मजबूत नहीं है, वो आपके जो एग है उसको संभाल नहीं पा रही है और इस वजह से आपका मिसकैरेज हो जा रहा है। अब हम कुछ कारणों के बात करते हैं जिस कारण की वजह से आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो जाती है। तो सबसे पहला कारण है कि आपके बच्चेदानी में यानी कि आपके यूट्रस में इन्फेक्शन होना, किसी बीमारी की वजह से या किसी इन्फेक्शन की वजह से आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है। और जो आपकी बच्चेदानी होती है वो आपके पेल्विक एरिया में होती है। आपकी जो बच्चेदानी है या आपकी ओवरी है या आपका फैलोपियन ट्यूब है, सब पेल्विक एरिया में ही होता है। तो अगर आपके पेल्विक एरिया में कोई इन्फेक्शन है या कोई बीमारी है तो उसका असर भी आपके बच्चेदानी पे पड़ता है और इससे भी आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है। और अगला जो रीज़न है बच्चेदानी कमज़ोर होने का वो है uterine fibroid. जी हाँ, अगर आपके यूट्रस में फाइब्राइड हैं तो कई बार ऐसा होता है कि वो इन्फेक्शन की वजह से आ, वो फाइब्राइड काफ़ी बड़े हो जाते हैं, वो कभी-कभी गांठ से एक रसौली का रूप ले लेते हैं, तो इसका सीधा असर आपके बच्चेदानी पे ही पड़ता है और इस वजह से भी आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो जाती है। और अगला है आपके पेल्विक एरिया में कभी भी बहुत गंभीर चोट आई हो, तो अगर आपके पेल्विक एरिया में बहुत गंभीर चोट आई है तो उसका सीधा असर आपके पूरे यूट्रस सिस्टम पे पड़ेगा, आपके यूट्रस पे पड़ सकता है, ओवरी पे, फैलोपियन ट्यूब पे, इसका असर इन तीनों चीज़ों में से किसी भी जगह पे पड़ सकता है, क्योंकि इस पेल्विक एरिया में ही ये सारी चीज़ें होती हैं। तो अगर आपको कभी भी कोई ऐसी गंभीर चोट लगी है तो उसका असर भी आपके बच्चेदानी में पड़ सकता है और आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है। और अगला है आपकी लाइफस्टाइल। अगर आपकी लाइफस्टाइल हेल्दी नहीं है, अनहेल्दी लाइफस्टाइल आप जी रही हैं, तो इसका सीधा असर आपके फर्टिलिटी सिस्टम पे भी पड़ता है। अगर आप जंक फूड ज़्यादा लेती हैं, फास्ट फूड ज़्यादा लेती हैं और आपके डाइट में फ़ाइबर की बहुत ज़्यादा कमी है और आपकी जो डाइट है उसमें न्यूट्रिशन सही से नहीं है, आपकी डाइट में आपने न्यूट्रिशन वैल्यू सही से इंक्लूड नहीं किया है, तो इसका सीधा असर आपके शरीर पे पड़ेगा और इसका सीधा असर आपके फर्टिलिटी सिस्टम पे भी पड़ेगा, जिसकी वजह से भी आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है। अगला है आपके पेल्विक एरिया में, यानी कि आपका फर्टिलिटी सिस्टम जहाँ पे है वहाँ पे आपका ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं हो रहा है, तो इस वजह से भी आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है। क्योंकि अगर ब्लड सर्कुलेशन उस जगह पे सही नहीं है तो वहाँ पे ऑक्सीजन भी सही से नहीं पहुँचेगी और जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हैं आपके वो सही से मजबूती उनको नहीं मिलेगी और उनमें अच्छे से एनर्जी नहीं मिलेगी, जिस वजह से भी आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है।
और अगला है स्ट्रेस। अगर आप स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेती हैं तो इसका असर भी आपके फर्टिलिटी सिस्टम पे पड़ता है, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं तो एक महिला के शरीर में कुछ ऐसे हार्मोन रिलीज़ होने लगते हैं जो आपकी फर्टिलिटी सिस्टम के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है और उस वजह से भी आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है। तो ये कुछ सारे लक्षण हो गए जिससे आप ये पता लगा सकती हैं कि शायद आपकी बच्चेदानी कमज़ोर है, इस वजह से आपका बार बार मिसकैरेज हो रहा है या आप बेबी कंसीव नहीं कर पा रही हैं। तो अब ये सारी चीज़ें आपको पता चल गई। अब मैं कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताऊंगी और कुछ आपको अपनी लाइफ स्टाइल में क्या चेंजेस करने हैं उस बारे में बताऊंगी और एक आयुर्वेदिक दवा भी मैं आपको बहुत अच्छी बताऊंगी जिसका यूज़ अगर आप करते हैं तो ये बहुत कारगर दवा है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि आपको अपनी बच्चेदानी को मजबूत करने के लिए क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए। आपको डेली लगभग एक घंटा एक्सरसाइज या योग ज़रूर करना चाहिए। आपको एक घंटे के अंदर कुछ छोटी-छोटी चीज़ें शामिल करनी हैं। उस छोटी-छोटी चीज़ों के कॉम्बिनेशन से आप अपनी लाइफस्टाइल को बहुत ही हेल्दी बना सकती हैं, जिससे आपका जो फर्टिलिटी सिस्टम है वो काफ़ी मजबूत हो जाएगा। तो आपको एक घंटे के अंदर आप वॉक कर सकती हैं, तेज़ी से वॉक करिए। कोई ज़रूरी नहीं कि आप बाहर जाएं, अगर आपके पास आप बाहर जाने का टाइम नहीं है या जगह नहीं है तो अपने घर में आप एक जगह खड़े रह के भी इस तरह की वॉक कर सकती हैं कि आप एक जगह खड़े रह के ही तेज़ी से ही आप चलने की कोशिश करें, एक जगह खड़े रह के भी आप चल सकती हैं। तो इस तरह से आप लगभग पंद्रह मिनट कर सकती हैं, या शुरुआत में पंद्रह मिनट नहीं कर पा रही हैं तो पाँच मिनट, दस मिनट, फिर पंद्रह मिनट, इस तरह से बढ़ा सकती हैं। आप रस्सी कूद सकती हैं, आप साइकिलिंग कर सकती हैं, इस सब तरीके की जो है एक्सरसाइज आप कर सकती हैं। धीरे धीरे इसकी टाइमिंग को आप बढ़ा सकती हैं। अगर आप शुरू में एक घंटा नहीं कर पा रही हैं तो आप आधा घंटा करिए, धीरे धीरे टाइमिंग बढ़ाइए। योगा में आप अनुलोम विलोम कर सकती हैं, आप कपालभाति कर सकती हैं। तो आप डेली आधा घंटा या एक घंटा इस सभी चीज़ों को मिक्स करके आप कर सकती हैं। ये जो भी चीज़ें मैंने बताई हैं इससे आपके शरीर के निचले हिस्से का ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही अच्छा हो जाएगा और इस वजह से आपका जो फर्टिलिटी सिस्टम है वो काफ़ी मजबूत होगा, क्योंकि उसमें ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होगा और इस वजह से वहाँ ऑक्सीजन बहुत अच्छे से पहुँचेगी और जो भी वहाँ के रिप्रोडक्टिव जो सेल्स हैं वो काफ़ी स्ट्रांग होंगे, काफ़ी एनर्जी मिलेगी और इस वजह से आपका फर्टिलिटी सिस्टम बहुत मजबूत हो जाएगा, आपकी बच्चेदानी काफ़ी मजबूत हो जाएगी। दूसरा है फर्टिलिटी मसाज। आपको अपने पेल्विक एरिया की मसाज करनी है।
डेली आपको करना है ये, खाली पेट आपको करना है। और फर्टिलिटी मसाज बहुत ही अच्छी चीज़ है। अगर आपकी बच्चेदानी कमज़ोर है, आप बार बार आपका मिसकैरेज हो जा रहा है तो आपको डेली खाली पेट अपने पेल्विक एरिया की मसाज करनी है। उसके लिए आप कैस्टर ऑयल ले सकती हैं, मस्टर्ड ऑयल ले सकती हैं, ऑलिव ऑयल ले सकती हैं। जो ऑयल आपको आसानी से मिल जाए उससे आप अपने पेल्विक एरिया की मसाज कर सकती हैं। तो रोज़ ऐसा करने से आपका पेल्विक एरिया काफ़ी मजबूत होगा, वहाँ पे काफ़ी ब्लड सर्कुलेशन आपका बहुत अच्छा हो जाएगा उस जगह पे। और ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने की वजह से जो आपका यूट्रस है उसमें बहुत ही अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन होगा और वहाँ पे ऑक्सीजन बहुत अच्छे से पहुँचेगी। तो इस वजह से आपकी बच्चेदानी काफ़ी मजबूत होगी। आपको आयरन युक्त चीज़ें ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि आयरन युक्त चीज़ें लेने की वजह से आपकी बच्चेदानी की कोशिकाओं में बहुत अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन होगा, आयरन अच्छे से पहुंचेगा और अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन पहुंचने की वजह से आपकी बच्चेदानी काफ़ी मजबूत होगी। और आपको फाइबर युक्त ही भोजन लेना है, आपको इस तरह का भोजन लेना है जैसे कि साबुत अनाज आप ले सकते हैं, आप दलिया खा सकती हैं। इस तरह की चीज़ें जो फाइबर युक्त हों वो अपने डाइट में शामिल करें, जिससे आपको आपके कब्ज़ से भी राहत मिलेगी। और कब्ज़ आपको होता है तो उससे क्या-क्या आपकी बच्चेदानी पे असर पड़ता है मैं अभी बता चुकी हूँ। तो जब आपका कब्ज़ सही हो जाएगा तो उससे अगर आपके बच्चेदानी पे कोई भी इफ़ेक्ट पड़ रहा है तो उस चीज़ में भी आपको आराम मिलेगा। और आप ड्राई फ्रूट्स और सीड्स भी ले सकते हैं, ये बच्चेदानी मजबूत करने के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं। आप सीड्स में आप Pumpkin seeds ले सकते हैं, Sesame seeds ले सकते हैं, आप Flax seeds ले सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें आप अपने डाइट में शामिल करिए। और नट्स में आप akhrot ले सकती हैं, badam ले सकती हैं, Anjeer ले सकती हैं। ये सभी चीज़ें आपके बच्चेदानी को मजबूत करने में बहुत ही कारगर सिद्ध होंगी। ये सभी चीज़ें आपके बच्चेदानी के मसल्स को बहुत ज़्यादा मजबूती प्रदान करेंगी। और आपको विटामिन सी वाली चीज़ें ज़रूर लेनी चाहिए, जैसे कि आप नींबू पानी ले सकते हैं, आप एक दिन में एक या दो संतरा ले सकते हैं, आप कीवी ले सकते हैं, जिसमें भी ज़्यादा विटामिन सी होता है आप वो चीज़ें लें। आप अमरूद ले सकते हैं, क्योंकि विटामिन सी वाली चीज़ों की वजह से आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो स्ट्रॉन्ग भी होता है। और विटामिन सी की वजह से अगर आपकी बॉडी में कहीं कोई इन्फेक्शन है तो ये उसको भी सही करने का काम करता है। तो विटामिन सी वाली चीज़ें आप ज़रूर लें, इससे भी आपके बच्चेदानी में अगर कोई इन्फेक्शन है तो वो धीरे-धीरे सही हो जाएगा। और आप ग्रीन टी ज़रूर लें, क्योंकि इससे एक महिला के शरीर में जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं उनको काफ़ी एनर्जी मिलती है, काफ़ी मजबूती मिलती है। तो इस वजह से भी आपकी बच्चेदानी पे इसका बहुत अच्छा असर पड़ेगा। अब मैं लास्ट में आपको बताऊंगी एक आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में जो बहुत ही अच्छी, बहुत ही कारगर है और इसको, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से इसको ले सकते हैं। और ये आयुर्वेदिक दवाएं हैं शिवलिंगी और पुत्रजीवक, ये दोनों बहुत ही अच्छी दवाएं हैं। ये ऑनलाइन आराम से आपको मिल जाएंगी और इसका सेवन अगर आप कुछ दिन करती हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
आपको इस दोनों को ले लेना है। ये दोनों पाउडर फॉर्म में भी आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे और दोनों सॉलिड फॉर्म में भी आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे। अगर आप सॉलिड फॉर्म में इसको मंगाते हैं तो इसको आपको अच्छे से पाउडर बना लेना है और अगर आप पाउडर फॉर्म में मंगाते हैं तो इन दोनों पाउडर को आपस में मिला लेना है और डेली सुबह खाली पेट आपको आधा चम्मच एक गिलास दूध के साथ लेना है। कुछ दिन आपको करेंगे तो आपको महसूस होगा कि आपके शरीर में एक अलग सी एनर्जी आ रही है और इससे आपकी बच्चेदानी धीरे धीरे मजबूत हो जाएगी। किसी भी प्रकार का आपको इन्फेक्शन है तो वो भी सही हो जाएगा और सारी कमियां दूर हो जाएंगी और जल्दी से जल्दी आप एक हेल्दी प्रेगनेंसी कंसीव कर लेंगी। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा।